91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं बदलते शहर की धड़कन Hello Haldwani. उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का ये कम्युनिटी रेडियो है और इक्यानवे दशमलव दो मेगाहर्ट्ज की तरंगों पर आप इस रेडियो को सुन पाते हैं। विश्वविद्यालय परिसर से कार्यक्रम आप सुन रहे हैं और संस्कृत विभाग में एसिसटेंट प्रोफेसर प्रज्ञा दुबे इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियो में, जो कि संस्कृत के बारे में बहुत विस्तार के साथ में बिल्कुल श्रृंखलाबद्ध तरीके से कई सारे एपिसोड आपके सामने लेकर आएँगी। तो आज पंडिता क्षमाराव के बारे में हम लोग जानेंगे। पंडिता क्षमाराव जो है आधुनिक संस्कृत की कवयित्री मानी जाती हैं, बहुत बेहतरीन काम उनका रहा है। तो आज दोस्तों हमारे जो तमाम लर्नर्स हैं, हमारे जो श्रोता हैं Hello Haldwani के, आप सभी के लिए आज का ये एपिसोड बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो हम वेलकम करते हैं प्रज्ञा जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद धन्यवाद मैम, आपका धन्यवाद।
जी जी, तो हम चाहते हैं कि आप विस्तार से बताएँ कि पंडिता क्षमाराव कौन रही हैं।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि संस्कृत साहित्य की दीर्घकालीन परंपरा की विकास यात्रा का प्रारंभ वैदिक साहित्य, ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद एवं सामवेद से माना जाता है। और यह परंपरा शनैः शनैः हमारे आर्ष काव्य रामायण एवं आदि काव्य महाभारत से होती हुई कालिदास, माघ, भवभूति, दंडी, बाणभट्ट प्रभृति महान रचनाकारों से गुजरती हुई सदा ही अपनी प्रौढ़ता एवं विश्वव्यापकता की सूचक रही है। इतिहासकारों ने संस्कृत साहित्य को वस्तुतः तीन कालों में विभक्त कर हमें एक नई दृष्टि प्रदान की है। वैदिक साहित्य, लौकिक साहित्य एवं आधुनिक साहित्य। वैदिक साहित्य का अवलोकन करने से हमें ज्ञात होता है कि ऋग्वेद संहिता में आए सूक्त आख्यान, स्तुति परक स्तोत्र, नाराशंसी गाथाएँ इत्यादि साहित्य लेखन की प्रथम सीढ़ी के रूप में विद्यमान है। जब हम बात करेंगे लौकिक साहित्य, जिसका काल आचार्यों के मत में भिन्न भिन्न माना गया है, ऐसा इस पर चर्चा करते हुए हम यह जानते हैं कि रामायण के रचनाकार महर्षि वाल्मीकि ने मा निषाद प्रतिष्ठां त्वं गमः शाश्वती समाः यत् क्रौंच मिथुनादेक मवधि काम मोहितम। इस पद्य के द्वारा अनुष्टुप छंद में वर्णों को सजाकर लौकिक साहित्य परंपरा का शिलान्यास किया। खैर, लौकिक साहित्य में ऐसे अनेक ग्रंथ प्राप्त होते हैं, जैसे महर्षि व्यास विरचित महाभारत, कालिदास द्वारा रचित रघुवंशम इत्यादि, माघ का शिशुपाल वधम एवं भवभूति का उत्तर रामचरितम। ऐसे और भी अनेक लौकिक साहित्य परक ग्रंथ हैं जो इस काल को सुशोभित किए हुए हैं।
जब बात आती है आधुनिक काल के साहित्यकारों की तो हमें सर्वप्रथम ज्ञात होता है कि इस काल में साहित्य लेखन की परंपरा को अग्रसारित करने में अपना योगदान देने वाले उन्नीसवीं शताब्दी के प्रथम कवि राम पाणिपाद हैं, जिन्होंने बीस सर्गों में राघवीयम जैसे उत्कृष्ट महाकाव्य की रचना कर इस काल को गति प्रदान की। आधुनिक इस प्रकार हम आधुनिक साहित्य में, वैदिक साहित्य में स्त्री लेखन की जिस परंपरा को गार्गी, अपाला, घोषा इत्यादि ऋषिकाओं ने अपने विचारों के बीज से वपन किया था, वह हमें आधुनिक काल के विभिन्न स्त्री कवयित्रियों के विचारों में परिलक्षित होता है और इस श्रेणी में पंडिता क्षमा राव का नाम भी प्रसिद्ध है। जिन्होंने अपने साहित्य लेखन के द्वारा पंडिता इस उपाधि को ग्रहण किया। अर्वाचीन संस्कृत साहित्य में विशिष्ट योगदान प्रदायिका पंडिता क्षमा राव ने संस्कृत भाषा में ही नहीं, अपितु अनेक भाषाओं में काव्य रचना कर अपनी पंडिता इस उपाधि को कृतार्थ किया है। कवयित्री पंडिता क्षमा राव का जन्म 4 जुलाई 1890 ईस्वी को पूना में हुआ था। इनके पिता का नाम शंकर पांडुरंग एवं माता का नाम उषा देवी था। इनके पिता संस्कृत के महान विश्रुत विद्वान, भाषा शास्त्री एवं पूर्वी अनुवादक थे, जिन्होंने अनेक वर्षों तक पोरबंदर एवं बड़ौदा में शासन कार्य का कार्य का भी वहन किया था। शंकर पांडुरंग के आठ संतानों में पंडिता क्षमा राव तीसरे स्थान पर थीं। अतएव पंडिता क्षमा राव पर विभिन्न जिम्मेदारियों का भी बोझ रहा था। पंडिता क्षमा राव की प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा के बारे में विभिन्न साक्ष्यों से ज्ञात होता है कि ये शैशवावस्था में किसी भी विद्यालय में नहीं गईं, अपितु घर पर रहकर ही भाइयों के द्वारा लाए गए पुस्तकों से अध्ययन का अभ्यास किया। समय के साथ ही जब वह बड़ी हुई तो उनकी सर्वाधिक इच्छा पहले स्नातक बनने एवं उसके पश्चात उच्च शिक्षा प्राप्त करने हेतु ऑक्सफोर्ड जाने की हुई, जिसके हेतु हाई स्कूल की परीक्षा पास करने के पश्चात उन्होंने विल्सन कॉलेज में प्रवेश किया। परंतु भाग्यवशात वहाँ पर भी वह अपनी शिक्षा पूरी नहीं कर पाई और इसका सबसे बड़ा कारण यह रहा कि उनका विवाह देश के महान चिकित्सक डॉक्टर राघवेंद्र राव के साथ संपन्न हो गया।
ज्ञात होता है कि विवाह के पश्चात क्षमा राव के जीवन को एक नई गति मिल गई थी, क्योंकि वो अपने पति के साथ देश विदेश की यात्रा करने लगी, जिससे उनके साहित्य लेखन के लिए उनके हृदय में बाल्यकाल से ही विद्यमान विचारों को, जो विचार थे, उनको एक नई दिशा मिली। इस प्रकार पंडिता क्षमा राव की जो जीवन यात्रा 4 जुलाई 1890 ईस्वी से शुरू हुई, वो 22 अप्रैल उन्नीस सौ चौवन को अनंत काल में स्थिर हो गई। पंडिता क्षमा राव ने विभिन्न साहित्य लेखन के द्वारा संस्कृत साहित्य को अपने विचारों से एक नई दिशा प्रदान की है। उन्होंने साहित्य के विभिन्न क्षेत्र में साहित्य रचना की है, जैसे चरित्र परक काव्य, राष्ट्रीय भावना से परिपूर्ण काव्य, कथा साहित्य एवं यात्रा वर्णन इत्यादि। जब चरित्र परक काव्य की चर्चा हम करते हैं तो उसमें सर्वप्रथम नाम आता है तुकाराम चरितम महाकाव्य की। यह तुकाराम चरितम महाकाव्य नौ सर्गों में निबद्ध है, जो कि महाराष्ट्र के संत तुकाराम के जीवन पर प्रकाश डालता है। द्वितीय काव्य है रामदास चरितम महाकाव्य। यह काव्य तेरह सर्गों में विभक्त है और इस काव्य में पंडिता क्षमा राव ने संत रामदास के ऐतिहासिक घटनाओं के साथ ही उनके जीवन चरित्र का अत्यंत सुंदर वर्णन वर्णन किया है। ज्ञानेश्वर चरितम महाकाव्य। ज्ञानेश्वर चरितम महाकाव्य आठ सर्गों में विभक्त है। श्रीमद और यह काव्य श्रीमद् भगवद गीता पर प्राप्त होने वाली मराठी भाषा में प्रसिद्ध ज्ञानेश्वरी टीका के रचनाकार संत ज्ञानेश्वर के जीवन परक घटनाओं पर आधारित है। मीरा लहरी। इस ग्रंथ में यह ग्रंथ पूर्व खंड एवं उत्तरखंड दो भागों में विभक्त है। इसमें क्षमा राव ने श्री कृष्ण की अनन्य उपासिका एवं राजपूत राजकुमारी मीरा के जीवन पर प्रकाश डाला है। शंकर जीवनाख्यानम। यह ग्रंथ सत्रह उल्लासों में विभक्त है। कहा जाता है कि इस यह ग्रंथ पंडिता क्षमा राव ने अपने पिता को श्रद्धांजलि हेतु लिखा था। कवयित्री ने अपने पिता के विविध कार्यों का, उनके जीवन के विविध कार्यों का, उनके जीवन की विविध घटनाओं का, उनके द्वारा किए गए संस्कृत के क्षेत्र में विशिष्ट उपलब्धियों का विशद वर्णन किया है। शंकर जीवनाख्यानम महाकाव्य।
राष्ट्रीय भावना परक ग्रंथ। पंडिता क्षमा राव ने न केवल जीवन चरित्र, अपितु राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत ग्रंथों का भी बहुत ही अच्छा एवं बहुत ही बेहतर प्रस्तुत किया है। उन्होंने राष्ट्रीय भावना से राष्ट्रीय भावना से उन्होंने सत्याग्रह गीता। क्षमा राव की कृतियों में राष्ट्रीय भावना से ओतप्रोत सर्वप्रथम महाकाव्य सत्याग्रह गीता है। इसमें भगवत गीता की तरह 18 अध्याय 18 सर्गों के रूप में निहित है। यह काव्य महात्मा गांधी के प्रभावोत्पादक राष्ट्रीय जीवन का विस्तृत विवरण प्रस्तुत करता है। इसके पश्चात महाकवि इसके पश्चात पंडिता क्षमा राव ने उत्तर सत्याग्रह गीता की रचना की। यह पच, जो कि पचपन अध्यायों में विभक्त है। इसमें प्रमुख भारतीय स्वतंत्रता एवं सत्याग्रह से संबंधित घटनाओं को चित्रित किया गया है। ग्राम ज्योति नामक संग्रह में उनकी पाँच कथा कथा कथापरक ग्रंथ, जो कि गद्य में, जो कि गद्य में है, ग्राम जो, ग्राम ज्योति नामक संग्रह में, ग्राम ज्योति एक कथा कथा साहित्य है। उनकी पाँच कथाओं का संग्रह है। पहली कथा है बालिकोद्वाह संकटम, दूसरा है गिरजायाः प्रतिज्ञा, तीसरा है हरिसिंह, चौथा है दंत केयूरम पांचवा है असूयिनी। ये सभी कथाएँ गद्य विधा में निबद्ध हैं। कथा मुक्तावली। इसमें पंद्रह कथाएँ प्राप्त होती हैं, जो कि इस प्रकार हैं। प्रेम रसोद्रेक, तापसस्य पारितोषकम, परित्यक्ता, मिथ्या मिथ्याग्रहणम, वृत्त संसिच्छत्रम, हैम समाधि, मायाजालम, स्वाधिकाव्यमोहः, नजमदिलेलः विधवोद्वाह संकटम क्षणिक विभ्रमः शरद्दलम निशीथावलिः मत्स्यजीवि केवलम आत्मनिर्वासनम। यात्रा परक ग्रंथ। जैसा कि सर्वविदित है कि पंडिता क्षमा राव का विवाह महाराष्ट्र के प्रसिद्ध चिकित्सक डॉक्टर राघवेंद्र राव के साथ संपन्न हुआ था। डॉक्टर राघवेंद्र राव चिकित्सा के क्षेत्र में एक बहुत ही ख्याति परक नाम है। वो न केवल देश में ही अपितु विदेशों में जाके भी चिकित्सा के क्षेत्र में महान कार्य किए हैं। तो जब वो विदेश यात्रा पे जाते थे, तब पंडिता क्षमाराव भी उनके साथ यात्रा का एक अंग हुआ करती थी। तो जब वो यात्रा करती थी तो उन्होंने उसी यात्रा पे, उन्हीं यात्राओं को लेते हुए उन्होंने देश में भी बहुत जगह भ्रमण किया। गांधी जी के साथ वो रही, कस्तूरबा के साथ वो रही और उन्होंने पूरा भ्रमण करते हुए, देश भ्रमण करते हुए, विदेश भ्रमण करते हुए उनके हृदय में जो भी विचार आते थे उसको वो ग्रंथ के रूप में उन्होंने उसको गद्य के रूप में लिखा है। इस इस संदर्भ में विचित्र यात्रा परिषद, इस ग्रंथ का नाम आता है विचित्र यात्रा परिषद। इस ग्रंथ में कवयित्री ने अखिल भारतीय राष्ट्रीय भाषा परिषद के सम्मेलन में जाते हुए अपनी यात्रा का सरस एवं रोचकतापूर्ण वर्णन किया है। इस प्रकार हम देखते हैं कि कवयित्री की काव्य रचना अतीत घटना के प्रति भावात्मक प्रतिक्रिया है। भावों के उन्मेष, भाषा की प्रांजलता, वाक्यों के सुष्ठु गुम्फन में अभिव्यक्त इनकी रचनाएँ निश्चय ही संस्कृत साहित्य में एक नूतन प्रणाली का सूत्रपात करती हैं, जो भावी संस्कृत रचनाकारों के लिए आदर्श रूप में प्रस्तुत होंगी। धन्यवाद।